नमस्कार दोस्त, मेरा नाम है Varinder Vikram Singh और आप देख रहे हैं इस टाइम पे शान डुग्गर का एक नया एपिसोड, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं श्री कर्नल अजय रैना जी को। इनको AK Raina के नाम से भी लोग जानते हैं और इनके नाम पे अभी तक 22 बुक्स के टाइटल इनके नाम पे हैं। दोस्तों, मुझे बताने में बहुत ही ज़्यादा खुशी मिल रही है कि सर को मैं काफ़ी देर से जानता हूँ और सर डोगरा history को लेके काफ़ी सीरियस हैं। इन्हीं मुद्दों पे आप आज हम इनसे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम जानेंगे इनसे इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में, इनकी प्रोफेशनल अचीवमेंट्स के बारे में और इनके व्यूज़ क्या है ओवरऑल डोगरास के बारे में। नमस्कार सर।
नमस्कार Vikram ji, thank you, जय हिंद टू एवरीबॉडी।
सर, सबसे पहले मैं आपको आपके नाम से शुरुआत करना चाहूँगा, अजय। तो सर, ये नाम आपको कहाँ से मिला और किसने आपको दिया सर?
<laughs> नेचुरली पेरेंट्स ने दिया और इनफैक्ट uh, नाम का बड़ा रोल होता है आपकी लाइफ में।
ठीक।
आप कभी भी स्टडी करना, तो अजय इज इनविंसिबल, तो अपने लैंग्वेज में बोलेगा तो अड़ियल भी होता है जिसको आप पार नहीं पा सकते, तो वो करेक्टर है मेरे में।
ठीक। ठीक ठीक। ठीक।
मेरे पेरेंट्स ने दिया, they like it, no other this.
ठीक।
अ से आई थिंक बोला होगा जो अच्छी ने कि अ से नाम रख दो।
ठीक। तो अजय सर, वैसे नाम तो बहुत अच्छा है और नाम की तरह आपने अपने लेजेंड्स बनाए भी हैं सर। लोग जान रहे हैं history को आज आपकी किताबों की वजह से। आपने वो फैक्ट्स जाने हैं, वो फैक्ट्स पे रिसर्च की है। बहुत ही टफ टास्क है सर जो ये करना, लेकिन आपने अपना टाइम एनर्जी इसको दी है, जिसके लिए ओवरऑल डोगरा सोसाइटी की तरफ से सबसे पहले तो मैं आपको बधाई और शुक्रिया अदा दोनों करना चाहूँगा।
थैंक यू। मैं खुद डोगरा हूँ तो मैं I am part of the society, तो बड़ा छोटा योगदान है अपनी तरफ से, कोशिश है।
बिल्कुल।
पर आप लोगों को देख के मुझे बड़ा अच्छा लगता है, नई जनरेशन, फ्यूचर आप हो, हम लोग तो फेड कर रहे हैं।
नहीं नहीं सर, ये आप लोगों की गाइडेंस है। तो सर, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा आपका जन्म कहाँ हुआ और आपकी पहले बेसिक स्कूलिंग तक की आपकी जो लाइफ है उसको थोड़ा सा बता सके तो।
जन्म मेरा तो SM जी हॉस्पिटल में हुआ जी, जम्मू 69 में।
ठीक ठीक ठीक। ठीक।
एंड uh, शुरू में स्कूलिंग uh, जो है वो बेस मोस्ट ऑफ इट दो स्कूल मैंने बदले थे। एक जे एस लुथरा अकेडमी होता था जहाँ पर डीसी ऑफिस है आजकल, वो स्कूल आज भी है शायद, और लाइट हाउस पब्लिक स्कूल है मुबारक मंडी के पास, तो वहाँ से मैंने टेंथ की।
ठीक। ठीक। ठीक।
फिर Ranbir secondary school and then GGM science college. फिर मेरे को एमएससी में एडमिशन मिली जोलॉजी में, लेकिन तब तक मैं एनसीसी में काफ़ी डीपली जा चुका था।
ओके।
एनसीसी के काफ़ी कैंप्स किए थे। मैं जे एंड के का बेस्ट कैडेट था 1987 रिपब्लिक डे कैंप में, तो सीट भी मेरे को उसी लिए मिली थी।
सही सही।
अदरवाइज कॉलेज मेरी शॉर्टेज थी <laughs> बिकॉज एनसीसी में रहना फिर आपको पता है, तो सीट मेरे को एनसीसी कोटे में मिली थी।
ठीक। ठीक।
I didn't deserve it, I was not a scholar.
ठीक। Okay. <laughs>
तो इतने में जो एम था लाइफ का, तो जोलॉजी करते करते ही मेरी सिलेक्शन हो गई ओ टी ए में पहले,
ठीक।
लेकिन ओ टी ए जाने से पहले मैंने फिर एग्ज़ाम दिया। और ये भी बड़े मज़े की बात बताता हूँ, जब ओ टी ए का पेपर था, एग्ज़ाम था, तो मैं अभी ग्रेजुएशन हमने की नहीं हुई थी, बी एस सी फाइनल ईयर में थे।
ठीक।
हमारे टाइम पे ten plus two plus two था, और लास्ट बैच।
ठीक। ठीक ठीक।
तो एक होता ना कि ग्रेजुएशन करके जाना है, थोड़ी मस्ती भी थी, ऊपर से मैं मेडिकल स्टूडेंट था, तो मेरे को मैथ का तो मैट्रिक के बाद मैंने मैथ को हाथ नहीं लगाया हुआ था।
ठीक।
<laughs> तो जब सी डी एस का एग्ज़ाम हुआ फर्स्ट डे सैटरडे को, उसमें इंग्लिश और जनरल नॉलेज का पेपर दिया एंड नेक्स्ट डे मैथ का। So I was not very comfortable, ना तो तैयारी की हुई थी, कुछ नहीं।
ठीक।
तो मैं और मेरे फ्रेंड ने कहा यार ये तो पास होना नहीं, चलो घर से कट मारते मूवी देखने चलते, संडे को मूवी देखने चले, एग्जाम ही नहीं दिया।
ठीक ठीक।
तो जब रिजल्ट आया तो ओ टी ए में दो पेपर्स होते थे, आई एम ए के लिए तीन पेपर चाहिए थे, तो ओ टी ए क्लियर हो गया। सो आई सेड यार ये तो बड़ा मज़े की बात है, मतलब नेवर एक्सपेक्टेड। सो ओ टी ए जाने से पहले आई अपीयर्ड अगेन एंड दोस्तों की हेल्प लेके स्टडी स्टडी करके I did my maths also. So before I joined O T A I had cleared my S S B second time for I M A, पर मैंने ओ टी ए फिर भी ज्वाइन किया कि कहीं मेरिट में ना रह जाए, खतरा होता है।
हाँ
तो दो महीने में ओ टी ए में रहा एंड uh, फिर जुलाई एटी नाइन में I shifted to Dehradun, I में देहरादून, और वहाँ से नाइन्टी में पास आउट की देहरादून से।
ठीक।
एंड देन फिर आई जॉइंड आर्टिलरी तोपखाना, और I serve for about twenty seven and half years, जिसमें फील्ड में मेरी ज़िंदगी फील्ड में बहुत कटी है।
ठीक।
तो like Kashmir itself I serve for eleven years. Jammu and Kashmir की बात करता हूँ तो I serve for about fourteen years. तो आधी सर्विस मेरी जे एंड के की है और कुछ नॉर्थ ईस्ट की है, बाकी कुछ मैं अपने हमारे कोर्सेज होते हैं, लॉन्ग कोर्सेज होते हैं आर्मी में, वो करता रहा।
ठीक।
कुछ स्टाफ अपॉइंटमेंट्स दे दी, आर्मी क्वार्टर्स में रहा, आ, और अपना what you से इंस्ट्रक्टर पोस्टिंग आती है हमारी, जब आप एज अ टीचर जिसको कहते हैं, तो बस टाइम निकल गया।
ठीक।
और फिर मेरा एक एक्सीडेंट हुआ एक बार, मोटरसाइकिल का शौक था तो हम लोग हिमाचल के ऊपर जा रहे थे, लैंडस्लाइड आ गया था, तो उसमें मेरी टांग में रॉड, तो तब तक मैं कमांड कर चुका था अपनी यूनिट, मैं सी ओ का करने के बाद हो गया था, दो हज़ार दस की बात है।
अच्छा।
तो फिर मुझे पता कि मेडिकल कैटेगरी डाउन होगी, आर्मी में था नहीं, तो सेवनटीन में फिर मैंने प्रीमैच्योर रिटायरमेंट, तो मेरे साथ मैंने भी सर्व कर रहे हैं, मेरे को छोड़े हुए भी छठा साल।
ठीक ठीक। ठीक ठीक। तो सर ऐसे ही बोलते हैं कि हर एक बंदे का एक लक्ष्य होता है और मुझे लगता है जो टाइम और एनर्जी फौज को देनी थी वो आपने दे दी और वो टाइम जो अब बचा आपके पास तो अब आप एक नए कॉज को दे रहे हैं, डोगरा कॉज को, जिससे काफ़ी लोग जागरूक हो रहे हैं।
जी।
तो ये एनर्जी का बेस्ट चैनलाइजेशन सर मेरे को लगता है।
आपको विक्रम जी, मैं लक्की उसको कहता हूँ, इंसान दुनिया में वो लक्की नहीं है जिसके पास पैसा है, वो गाड़ियाँ हैं, जो अपना काम से प्यार करता है ना, जब वो काम कर सकता है जिस काम से उसको प्यार है, वो लक्की है।
ठीक।
तो फौज में जाना था, जुनून था।
एग्जैक्टली। ठीक।
इनफैक्ट मेरे फादर साहब ने तो मुझे फर्स्ट टाइम इंटरव्यू पर जाने के लिए पैसे नहीं दिए थे, कि मदद लगती सच टीचर थी तो उन्होंने मेरे को फाइनेंस, हाँ सन नहीं, I am the only son.
जी। ठीक ठीक।
सो लड़के इनफैक्ट मैं फौज में गया एंड uh, जब फौज छोड़ी उससे पहले ही मुझे लिखने का शौक था, तो मैं आर्मी में रहते रहते मैंने चार बुक्स पब्लिश कर ली थी पहले।
ठीक ठीक। ओके।
लेकिन आर्मी में ना काफ़ी प्रॉब्लम्स होती हैं, रिस्ट्रिक्शन प्रॉब्लम इन सेंस कि आपको क्लियरेंस लेनी पड़ती हो, फिर आपके स्क्रिप्ट को अमेंड किया जाता है, ये काटो वो काटो, कई चीज़ें आप कहना चाहते हो कह नहीं पाते।
ठीक। ठीक।
तो जब छोड़ के आया तो लिखने का तो शौक था ही, एंड मेरा का मेरा कोई जॉब करने का कहीं, हालांकि एक वी आर टाइप थी, लेकिन नौकरी करनी तो फौज से बेटर नौकरी के लिए। तो ये मेरा क्लियर था कि मैं नौकरी ये करनी, पचास साल से पहले रिटायर होना है, तो फोर्टी एट में हो गया।
हम्म,
एंड then I said कि अभी मेरे को I should focus on my writing and I am a lover of history.
ठीक।
अब ज़िंदगी इतनी बची है कि मैं पूरी दुनिया की हिस्ट्री नहीं लिख सकता है, दुनिया की हिस्ट्री बहुत बड़ी है।
ठीक। बिल्कुल।
सो मैंने फोकस सोचा इंडिया पे करता हूँ, और इंडिया हिस्ट्री भी बहुत बड़ी है, ऐसे नहीं अपनी स्टेट पे।
ठीक।
एक तो हमारी डोगराज को तो इतना इल ट्रीट किया गया हिस्टोरियंस की तरफ से।
बिल्कुल।
हमारे सिख भाई हैं पंजाब वाले, वो डोगरों को गाली निकालते हैं, अंग्रेज़ों को देखो वो डोगरों को गाली निकालते हैं, विदाउट अंडरस्टैंडिंग आवर पर्सपेक्टिव कि हमारी कंपल्शंस क्या थी, हमारी मजबूरियाँ क्या थी, वो नहीं किसी को पता।
बिल्कुल।
प्लस इंडिपेंडेंट इंडिया ने जितनी लड़ाइयाँ लड़ी हैं वो सारी जे एंड के में लड़ी गई, बाहर भी हुई लेकिन जे एंड के में हुई ही हुई।
ठीक।
इनफैक्ट नाइन्टी नाइन जैसा कॉन्फ्लिक्ट सिर्फ जे एंड के में हुआ, सिक्सटी टू सिर्फ जे एंड के और नॉर्थ ईस्ट में हुआ।
ठीक।
सो, बहुत यहाँ रिच मिलिट्री हिस्ट्री का एक ना एक ओपन फील्ड है जे एंड के, और हम सबको बड़ा प्राउड होना चाहिए कि हम स्टेट में रहते हैं जिस सबसे बड़ी प्रिंसली स्टेट थी इंडिया की ज्योग्राफिकली, पॉपुलेशन वाइज हैदराबाद थी।
बिल्कुल।
आ, हमारे बॉर्डर्स देखो कहाँ कहाँ है, जो ओरिजिनल जे एंड के स्टेट, और हम लोगों ने कितने इन्वेजन्स बर्दाश्त किए, कितने लोगों से लड़ाइयाँ करके हम पोरस ने सिकंदर से लड़ाई की थी पुंछ में, है ना।
बिल्कुल। बिल्कुल सर।
आ, मेरी कम्युनिटी है पुंछ, हम सारे डोगरे ही हैं, बट डोगरों के अंदर है ना, पुंछ है, कोई जम्मू वाला है, कोई भद्रवाह वाला है, तो हमारी वो लिगेसी है।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर as a soldier military history passion था, एंड जब जम्मू के अंदर हाथ डाला तो इतना ज़्यादा है कि अभी चल ही रहा है, बाईस बुक्स भी हो गई हैं, उसमें से majority of books J and K based है। तो फिर मैंने देखा, मुझे ये फील हुआ कि काफ़ी लोगों इनको पढ़ने की पेशेंस नहीं है, और पढ़ने की पेशेंस है भी है तो वो आ, ये नहीं कर सकते, मिलिट्री हिस्ट्री को पढ़ते नहीं है, समझ नहीं आती कि इन लोगों को।
हम्म, बिल्कुल।
जब मिलिट्री हिस्ट्री लिखी जाती है तो बड़े इसको हार्ड कोल्ड स्टील की तरह लिखते हो, कोई इमोशंस नहीं होते कुछ। तो for younger plus books are expensive, like आपने मेंशन किया।
हाँ।
सो मैंने क्या किया फिर यंगर जनरेशन को अट्रैक्ट करने के लिए मैंने उस हिस्ट्री को फिक्शन के तौर पे लिखा, एक नॉवल के तौर पे, जिसमें हर चीज़ सच्ची है।
ठीक। ठीक। ठीक।
और मैंने वो ड्रामा नहीं किया कि करेक्टर्स इमेजिनरी, ऐसा कुछ नहीं, महाराजा हरि सिंह का नाम लिखा है, शेख अब्दुल्ला का नाम लिखा है, मैंने बिल्कुल फिक्शनलाइज करके।
ठीक।
अभी मेरी एक किताब आई है बैटल फॉर कश्मीर, जो कश्मीर में 47 को एक्सप्लेन करती है, और अभी उससे पहले jammu and kashmir के साथ साथ क्या मैनिपुलेशन की गई, ये जो लोग कहते हैं ना कि महाराजा इंडिपेंडेंट रहना चाहते थे, महाराजा ये करना चाहते थे, उसकी पूरी फॉग दिल्ली में क्या हुआ, वो बुक आज प्रिंटिंग के लिए गई है, तो उसको conspiracies in Kashmir, Jammu and Kashmir बोला है।
ठीक। ओके।
तो पहले आप कोई उसको पढ़ेगा, फिर बैटल ऑफ कश्मीर पढ़ेगा, तो उसको कश्मीर वाला क्लियर हो गया।
ओके।
नेक्स्ट प्रोजेक्ट है मेरा बैटल फॉर जम्मू, यहाँ से लेके कठुआ से लेके पुंछ तक।
ठीक ठीक।
और उसके बाद मैं लिखूँगा लद्दाख का। इन सब पे मैं लिख चुका हूँ, लेकिन लाइक ऐसा वो मिलिट्री history बुक्स हैं, बोरिंग हो जाती हैं।
ठीक ठीक। ठीक ठीक।
इनको मैं एक स्टोरी की तरह थोड़ा सा क्रिएटिविटी यूज़ करके, थोड़ा अपने कल्चर की झलक दिखा के आ, तो वो कर रहा हूँ।
ठीक।
और ये बुक्स सस्ती रखी हैं, पाँच सौ छः सौ के रेंज में रखी हैं, पेपर बैक है, ताकि लोग देखें।
ठीक।
अभी बैटल फॉर Kashmir जैसे अभी आ गई है अमेज़न पे।
ठीक।
तो प्रॉब्लम ये है विक्रम, आ, हमारे हम लोग ना आ, मुझे मार्शल रेस करके इस वर्ड से नफरत है, ये अंग्रेज़ों ने बनाया था, डिवाइड एंड रूल।
ठीक। ठीक।
मार्शल मुर्शल करके कोई नहीं होता। जिस कम्युनिटी को अपनी इज्जत प्यारी है ना, वो लड़ती है।
ठीक।
इंडिया की या दुनिया की वीकेस्ट से वीकेस्ट कम्युनिटी को आप देखो, जब उनकी पीठ दीवार पे लगी ना, तो उन्होंने भी तलवार उठा ली, सब ने किया।
ठीक, बिल्कुल बिल्कुल।
तो पर हम लोग ऐसी जगह बैठे हुए थे पहाड़ों में कि हमें हर तरफ से खतरा था।
ठीक।
हम लोग पीछे तो हिमालय से थे हमारे, लेकिन अफगानिस्तान से कौन आ रहा है, पाकिस्तान से कौन आ रहा है, अफगान आ गए, मुगल आ गए, कुछ आ गया। फिर एक टाइम आया जब पंजाब वालों ने सिखों ने पे अटैक करने शुरू कर दिए, तो हमें लड़ना पड़ा।
ठीक।
और ये जो हमारा डोगरा ट्रेडिशन है, जो पुंछ से स्टार्ट होता है और जाके वो मंडी तक, कांगड़ा, मंडी, होशियारपुर, गुरदासपुर, ये सारा जो डोगरा बेल्ट है, इसके लोग सोल्जर भी हैं। तो मैं इनको कहता हूँ कि हम लोग वॉरियर कम्युनिटीज़ है।
बिल्कुल।
आपको हालात है जो आपको वॉरियर बनाता है।
बिल्कुल।
अगर आप ऐसे प्रोटेक्शन में पैदा होते हैं, जैसे कहते हैं ना, जैसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्विट्जरलैंड में बैठे हो, आपको लड़ने की क्या जरूरत है, तो हमें भी वहाँ डालोगे, हम भी वहाँ पे वाइन वाइन पी के खुश हो जाएंगे, बिकॉज लाइफ ही ऐसी है।
हाँ। बिल्कुल।
तो मार्शल रेस करके कॉन्सेप्ट तो गलत है, बट वॉरियर कम्युनिटी मैं मानता हूँ, डोगरा एक वॉरियर कम्युनिटी है। तो वॉरियर कम्युनिटी के गुड पॉइंट ये होते हैं कि हम सच्चे ईमानदार होते हैं, ब्लंटली बात करते हैं, थोड़ी देर किसी को प्यार से मीठी बात करके थोड़ी देर बाद हम सच पे आ जाते हैं, तो वो पसंद नहीं आता।
ठीक।
नुक्स ये है कि हम पढ़ते नहीं, हम लोग अपनी जो सुना सुना वो एक कल्चर होता है, ट्रेडिशन होता है कि पुराने फौजी का बैठते थे लड़ाई के जब ब्रेक होती थी पुराने ज़माने में, तो नए नए फौजियों को कहानियाँ सुनाते थे कि हम जब पिछली लड़ाई लड़ी थी राजा जी के साथ, फलाने से चित्राल में लड़ी, हुंजा में लड़ी, गिलगित में लड़ी, वो ट्रेडिशन आज भी हमारी फैमिलीज में अभी भी चल रहा है।
ठीक। ठीक।
लेकिन आपकी फैमिली से चलेगी सोशल नेटवर्क पे, सोशल मीडिया पे।
हाँ।
आजकल वो बुजुर्गों की कहानियाँ सुनने का टाइम ही, वो जो ट्रेडिशन, ओरल ट्रेडिशन भी ख़त्म हो गया।
नहीं। बिल्कुल।
अब बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब आपको कहानियाँ सुनाने वाले नहीं रहे फैमिली में, जब आपके पास सुनने का टाइम नहीं है, वो हैं बेचारे बुजुर्ग, हमारे पास टाइम नहीं है सुनने का यंगर जनरेशन।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो एटलीस्ट दिन में एक घंटा, आधा घंटा, पंद्रह मिनट वॉशरूम में ही अपनी कमोड के पास ही रख लो किताब, वहाँ मोबाइल लेके बैठने से अच्छा है कि चार पेज पढ़ लो, दो महीने में एक किताब पढ़ो।
बिल्कुल। बिल्कुल।
पर प्लीज़ अंडरस्टैंड आप कौन हो, आपने, आपके राजाओं ने, आपके एंसेस्टर्स ने कैसे लड़ लड़ के कुर्बानियाँ दे दे के स्टेट को बनाया, और वो किया जो कि दुनिया में कहीं नहीं हुआ।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जब हमारे general Zorawar Singh great Himalaya range को क्रॉस करके तिब्बत पहुँचे, इसकी हिम्मत नहीं है।
बिल्कुल।
आज भी उस हुमासी लाल पे कोई नहीं जाता, वेरी डेंजरस पास।
बिल्कुल। बिल्कुल सही
तो कल ही मैंने एक बड़ा लंबा इंटरव्यू दिया था जनरल जमाल, जनरल अपना जोरावर सिंह जी के बारे में आप देखना।
ठीक।
तो मैं इंटरव्यूज़ भी इसलिए देता हूँ कि चलो जिनको बस पढ़ने की पेशेंस ना हो देख लें, सुन लें, तो लोगों को वैसे लंबा वीडियो देखने का भी पेशेंस नहीं।
देख लें, सुन लें।
बट देखिए ये आपके पास ऑप्शन नहीं है। मैं बच्चों को ये अपील करना चाहता हूँ, आपके पास ऑप्शन नहीं है, नहीं करोगे ना खत्म हो जाओगे, आपकी सेंस ऑफ बिलोंगिंग खत्म हो जाएगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
It's very easy to say मैं मेट्रोसेक्सुअल हूँ, मैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ग्लोबलाइजेशन देख लिया ना, ग्लोबलाइजेशन का फ़ायदा, यूक्रेन में वॉर हुई और आधी दुनिया भूखी मर रही है, बस अनाज खत्म हो गया।
बिल्कुल।
बस ज़माना था लोग खुद उगाते थे, खुद खाते थे, अपने घर में रहते थे।
बिल्कुल।
आजकल ज़्यादा ग्लोबलाइज हो गए हैं तो हमारी प्रॉब्लम भी ग्लोबलाइज हो गई हैं, लेकिन रिसोर्सेज डेवलप्ड वर्ल्ड के पास कुछ और हैं और हमारे पास रिसोर्सेज कम है।
एग्जैक्टली।
जब प्रॉब्लम्स बड़ी प्रॉब्लम सामने आती हैं वो लोग तो टैकल कर लेते हैं और हम लोग मार खा जाते हैं।
मर जाते।
तो जब तक आप अपनी विरासत को नहीं समझेंगे, अपनी history नहीं समझेंगे, तो आगे हम नहीं।
ऐसे सर आपकी नज़र में जैसे अभी हम बात कर रहे थे डोगरा एक वॉरियर कौम है, इस पे भी हम आएंगे, लेकिन उससे पहले मैं जानना चाहूँगा डोगरा कल्चर या duggar virsa है क्या आपकी नज़र में? लोगों को क्या समझना चाहिए? मुझे भी ये लगता है कि लोग नहीं समझ रहे हैं या लोग अभी इसके बारे में इतने ज़्यादा इंट्रीग नहीं है इस टॉपिक को लेके, लेकिन अगर उनको बताया नहीं जाएगा, हमारे अचीवमेंट्स नहीं बताई जाएंगी, तो उनको प्राउड मोमेंट कैसे आएगी? तो वो बड़ी ज़्यादा ज़रूरी है उनमें वो प्राइड मोमेंट इंस्टिल करना। तो आप इसके बारे में क्या जानते हैं, क्या समझते हैं?
देखिए, जब आप <clears throat> फ्रंटियर स्टेट है हमारी, और ये आज से फ्रंटियर नहीं है, ये शुरू से फ्रंटियर रही है। Because J and के एक इंडिपेंडेंट किंगडम थी और अठारह सौ छियालीस में जब महाराजा गुलाब सिंह ने पूरी स्टेट बनाई, उससे पहले जम्मू एक फ्रंटियर स्टेट थी। Because पीछे Kashmir में अलग उत्पात मचा हुआ था, मुगल्स आए, फिर अफगान आए, सब आए, आगे पंजाब में अफगान थे, सिख आए, मराठास पहुंच गए।
ठीक।
तो हम लोग ना एक सैंडविच होकर रह गए। जब ऐस, ऐसी कम्युनिटी आप रहते हो तो आपकी जो, जैसे आप कह रहे हो वो प्राइड कहाँ से मिलेगा, तो आपको अपनी मिलिट्री history के, because military history ही है।
बिल-,
ऐसी जगहों में ना अगर आप कहोगे कि, कि हमारा कल्चर उतना रिच नहीं है जितना साउथ में, नहीं हो सकता। साउथ में मंदिर है जो कि छः छः हज़ार पाँच पाँच हज़ार साल पुराने मंदिर है, बिकॉज उनको किसी ने तोड़ा नहीं है ना, वहाँ तो वो आग पहुँची नहीं।
बिल्कुल सही। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
हमारे यहाँ कौन से मंदिर हैं जो इतने पुराने हैं, हो ही नहीं सकते।
वो नहीं।
जहाँ पे रोज़ आपको तलवारें लेके लड़ना पड़े तो आप जाकर लड़ाई कर सकते हो। जैसे मैं कह रहा हूँ, ज़्यादा पढ़ लो या लड़ लो, तो उस ज़माने में या लड़ लो तो या मंदिर बना लो, या बिल्डिंगें खड़ी कर लो।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
तो हमारे दो दो तीन तीन सौ साल वाले जो हैं टेम्पल्स, उनके अलावा कुछ नहीं है। तो हम अगर आप क्लासिकल तरीके से देखोगे कि हमारा डांस की शैली कौन सी है, हमारी आर्ट की शैली कौन सी है, बसोली आर्ट है, बट उसके अलावा कुछ खास नहीं है। Kashmir का जो हैंडीक्राफ्ट है, Kashmir को मैं अलग ही रखो फिलहाल, वो भी ईरान से है जहाँ वो छोड़ दो। तो हमारे पास आज जाके मिलिट्री ट्रेडिशन बचता है। तो हमें मिलिट्री ट्रेडिशन से ही अपनी इंस्पिरेशन ढूंढनी पड़ेगी।
ठीक।
और आप ये मानिए कि एक टाइम था जब जम्मू, पूरा जम्मू, किश्तवाड़ से लेके पूरा पंजाब, पुंछ तक आगे, ये एक एक किंगडम थी जम्मू की, जो महाराजा हमारे रंजीत देव थे।
ठीक।
तो हम, हम लोगों को महाराजा रंजीत सिंह का तो पता है, महाराजा रंजीत देव का नहीं पता।
देवता नहीं।
है ना। और वो उस टाइम किंग थे जब पंजाब में बहुत भयंकर टाइम चल रहा था, जब अफगान भी लड़ रहे थे, मराठे भी लड़ रहे थे, सिख अपनी जान बचाने के चक्कर में। तो पंजाब में जब हर दो साल में फ्लेयर अप होता था तो Sikh warriors, Sikh traders, Sikh artist वो आके हमारी फुटहिल्स में शरण लेते थे।
अच्छा।
बसोली से लेके जम्मू तक, क्योंकि नीचे आग लगी हुई होती थी।
ठीक ठीक। ठीक, बिल्कुल।
और सिंस रास्ते में दरिया है, रावी है, ये हमारे नाले जो हैं उज वगैरह, ये भी बसंतर, आप इनको बरसातों में नहीं क्रॉस कर सकते।
बिल्कुल।
तो एक बैरियर था, कोई लिंकेज 1947 तक लखनपुर पे ब्रिज नहीं था रावी के, तो ये नहीं था जना खाना रावी इधर आ जाए। और हिल्स का लोग वैसे भी डरते हैं कि वह एक नई जगह है, हम प्लेन्स वाले हैं, इनमें कैसे लड़ेंगे, because पहाड़ी को सब पता होता है कहाँ लड़ना है, कहाँ बैठना है।
बिल्कुल।
तो ये लोग शरण लेते थे, जो पंजाब के Sikh, from warriors to artisans, artist, everybody.
ठीक ठीक। बिल्कुल।
और उसका नतीजा क्या हुआ, जब रंजीत देव जी गुजर गए, और जो वॉरियर कम्युनिटी में एक और इशू होता है कि जब लड़ाई पड़ती है घर में तो फिर वो बर्तन नहीं खड़कते, तलवारें खड़कती हैं। और यहाँ टुकड़े टुकड़े हो गए हम लोग, बाईस रियासतें बन गई, टूट गए।
हाँ। ठीक ठीक।
और जब वो टूटे उस टाइम सिख जो थे वो पावरफुल हो गए पंजाब में।
ठीक।
वो भी टूटे हुए थे, उनकी मिसलें थी, बारह चौदह मिसलें उनकी भी थी, लेकिन महाराजा रंजीत सिंह ने उन सबको अठारह सौ एक में इकट्ठा किया और बन गया पंजाब का एम्पायर।
ठीक।
हमारे रंजीत देव जी गुजर गए सत्रह सौ अस्सी के आसपास, तो बीस साल में जम्मू डिग्रेड हो गया और पंजाब ऊपर आ गया।
राइज आ गया।
और उसके बाद पंजाब ने हमें लूटना शुरू कर दिया।
ठीक ठीक ठीक।
उसके बाद सिख फौजों ने आके जम्मू को कैप्चर किया, और उसी एक लड़ाई में फिर महाराजा गुलाब सिंह ने गुम्मट के, अब गुम्मट का पेट्रोल पंप होगा इधर के दरवाजे के नीचे, रंजीत सिंह की फौज से लड़े हो तेरह चौदह साल की उम्र में तलवार के साथ, तो फीडबैक जब उनको गई कि भाई जम्मू तो कैप्चर हो गया, जम्मू टाउन, और इसको प्लंडर किया गया बहुत बार सिख फोर्सेस ने आके।
ठीक। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक।
वो ज़माना ऐसा था, आप ब्लेम नहीं कर सकते। देखिए आज हम ये भी नहीं कह सकते कि अब हम लड़ना शुरू कर दें पंजाबियों के साथ, नो, वो एक ज़माना था जब तलवार का जोर था, जिसके बाद जो दम था वो एरिया कैप्चर करता था। वो एरिया कैप्चर करने का रीज़न ये होता था, जब महाराजा रंजीत सिंह जो थे उनके खिलाफ, आपकी उनकी फौज के खिलाफ रेप रोप का कोई एलिगेशन ऐसा कुछ नहीं है। वो आते थे, मारते थे, कूटते थे और एरिया लेते थे ताकि वहाँ से टैक्स और रेवेन्यू हो सके।
ठीक।
बेसिकली दुनिया ऐसे चलती थी।
ठीक।
तो आज की डेमोक्रेसी से नहीं आप देख सकते कि वो क्यों आए। वो आए क्योंकि हम वीक थे। जब हम स्ट्रांग थे और वो वीक थे, हमारे से शरण लेने आते थे।
ठीक।
लेकिन जब वो शरण लेने आते थे उनको ये पता लगता कि जम्मू बड़ी प्रॉस्परस है यार, बड़े अच्छे लोग हैं, काफ़ी डेवलप्ड है।
ठीक।
जब उनके पास पावर आई और हमने अपनी पावर खो दी, तो लेसन सीखने चाहिए ना history से। जब आपस में लड़ेंगे तो अब आज भी लड़ रहे हैं। आज जम्मू का एक अलग डोगरा है, पुंछ का अलग डोगरा है, ये इसलिए हम बंटे हुए हैं।
हाँ। ठीक।
Kashmir में थ्री सेवेंटी हटा, सारे बैठ गए ना गुपकार गैंग में।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये यूनिटी जब तक डोगरों में नहीं आएगी ना, तो ये एक लेसन है। आप अपनी history को देखते हो, आप सिर्फ इंस्पिरेशन तो लेते ही हो ऑफकोर्स, आपको उससे लेसन सीखने पड़ते हैं कि जब आप इकट्ठे मुट्ठ नहीं बनते ना, वो बाईस तरीकों में आज भी अगर बंटे हुए हो। देखिए मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि मैं क्या हूँ, मैं आपको लोगों को ये भी नहीं जाना कि आप अगर आपने इंट्रोडक्शन में आपको पता चल गया कि आप कौन हो। मैं यहाँ एक टाइम आया अभी रिसेंटली जब महाराजा हरि सिंह का बर्थडे, अभी तो छुट्टी होगी बड़ी। बीच में आज से आठ दस साल पहले क्या होना शुरू हुआ था, बर्थडे के टाइम पे यहाँ पे सेलिब्रेशन होती थी, तो राजपूत लड़के पगड़ियाँ वगड़ियाँ पहन के आते। जब आप चौक पे नाच रहे हो और ट्रैफिक रुकी हुई है और आप कहते हो जय राजपूताना, देखिए राजपूत ने हमारे इस पूरे इलाके को बचा के रखा है। नॉर्थ इंडिया को राजपूत ने ही डिफेंड किया, सिखों को ट्रेनिंग राजपूतों ने ही दी।
ठीक ठीक।
पांचवें गुरु साहब को जब डुबोया था, मारा था मुगलों ने, तो उनको राजपूतों ने ही ट्रेन किया था।
ठीक ठीक।
और ये भी थोड़ी सी गलतफहमी होगी कि हिंदुओं को बचाने के लिए ऐसा कुछ नहीं था, सिखों ने अपने आप को बचाने के लिए हथियार उठाए थे पांचवें महाराज गुरु महाराज के जाने के बाद।
ठीक।
फिर वो बाद में ऑफकोर्स हिंदू सिख एक ही थे तो हो गया।
ठीक।
तो यहाँ एक भावना उन लोगों में शुरू हो गई कि हरि सिंह जो वो राजपूतों के साथ आइडेंटिफाई करता है।
Okay okay.
देखो मैं आपको ट्रैफिक लाइट में खड़ा एक बाइक में बंदे की परसेप्शन बता रहा हूँ, सुनने में जो आपको बुरा लगेगा
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। नहीं, जो जो फंसा होगा तो उसके दिमाग में तो यही आएगा।
है ना कि देखो ये पगड़ी पहनी हुई है, तलवारें निकाली हुई है, जो हम आइडेंटिफाई करते हैं, कोई भी वॉरियर कम्युनिटी करती है। लेकिन जब आप उसमें जय राजपूताना बोलते हो तो जो ब्राह्मण और महाजन और खत्री और दूसरा बैठा हुआ है बाइक पे कार में वेट कर रहा है, वो कहता है ठीक है यार हम कौन है।
हाँ।
जबकि महाराजा हरि सिंह जब आए थे, जिस दिन उन्होंने उन्नीस सौ पच्चीस में अपना शासनकाल शुरू किया था, उन्होंने पहला स्टेटमेंट दिया था, मेरा कोई मज़हब नहीं है, मेरी कोई जात नहीं है, मेरा एक ही मज़हब है जस्टिस।
हाँ।
तो मैं एक एक बड़ी कड़वी एग्जाम्पल है ये, है ना, सुनने वालों को बुरा भी लगेगा, लेकिन ये मैंने बड़े फोरम में बोला है, बड़े बड़े बुजुर्ग हमारे जनरल गोवर्धन सिंह जौहर है, ये है, सबके सामने बोला है।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सर।
मैं कहा देखो आप डिवाइड इनको जोड़ो, डोगरा वर्ड को प्रोपोगेट करो, डोगरा राजपूत, डोगरा मुस्लिम, डोगरा बामन मत बोलो, पुंछ रजौरी की बात मत करो, बोलो डोगरा है। क्योंकि अगर पुंछ का जो फोर्ट है, थरोची फोर्ट पीओजे के में है, वो कांगड़ा के राजा ने बनाया था जो डोगरा था, तब हमारी किंगडम नहीं थी।
ठीक ठीक। ठीक।
तो हम इतने बंधे हुए हैं, हम सब एक हैं।
ठीक।
और अब जब इंडिया को कहते हैं ना इंडिया डाइवर्सिफाई है जी और सारे कम्युनिटी है, जितना इंडिया डाइवर्सिफाई है उतनी ही कम्युनिटी जम्मू में है, डोगरा बेल्ट में।
ठीक। ठीक।
यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बुद्ध कौन नहीं है बताओ, कौन नहीं है, सारे हैं, सारे रोहिंग्या भी हैं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। हाँ।
So we are such a diverse community. ऐसी कम्युनिटी की प्रॉब्लम सिर्फ ये होती है तो बांध के रखना पड़ता है।
टफ भी होता।
हाँ, तो मेरी सिर्फ एक दूसरी अपील, एक तो है कि पढ़ो, दूसरी है कि don't look at everybody's caste, religion, no, हम डोगरा हैं। जब भी डोगरा का इशू आएगा इसको आप वो इस साफा बांध के हम सब डोगरे हैं, ठीक है, उसमें हमारा और कोई आइडेंटिटी नहीं है।
बिल्कुल सही। बिल्कुल।
बाकी जो आइडेंटिटी हमारे घरों के अंदर है, मैंने अपने पूजा करनी है, किसी ने नमाज पढ़नी है, किसी ने अपना देवता मानना है, हमारे देवते सारे रिलेटेड हैं बाय the way, चाहे राजपूत होंगे जो ब्राह्मण होंगे, वो सारे आपस में देवताओं की अपनी कम्युनिटी जो दोस्त हैं, हम लोग नीचे बढ़ गए।
ठीक ठीक। बिल्कुल।
तो ये एक दूसरी मेरी वो है कि history से हमें ये भी सबक सीखना चाहिए कि जब हम इतने पावरफुल थे कि हम सिखों को शरण देते थे, फिर हम इतने टूटे कि हमें सिखों ने कैप्चर किया। तो ये लेसन है कि भैया इकट्ठे रहेंगे, माहौल बदला है, वो राज्य चले गए, वो राज डेमोक्रेसी आ गई, लेकिन जो कम्युनिटी को थ्रेट्स और जो कम्युनिटी की पावर्स एसेट्स हैं, स्ट्रेंथ है, वो सेम है। अपनी स्ट्रेंथ पे आप नहीं खेलोगे तो आप ऐसे करते रहो। और तीसरी चीज़ मैं लास्ट उसमें आपके आंसर ये देना चाहता हूँ कि आपको history को भी समझना है और जो आज की हमारी प्रॉब्लम है उनको भी समझना है।
ठीक।
फिर आपने डंडा उठाना है या तलवार उठानी है।
ठीक।
महाराजा हरि सिंह की छुट्टी ली, लड़के ली ना, लेकिन एक बड़ा लॉजिकल पॉइंट था कि आपने उस बंदे के शेख अब्दुल्ला की छुट्टी दे रखी थी जिसने इंडिया के फ्लैग को रिकग्नाइज मना किया।
जी। ठीक ठीक है।
उन्नीस सौ इकतीस में जिन लोगों ने गोलियां चलाई और मारे गए उनको शहीदी दिवस इंडिया जे एंड के में बनता रहा।
बिल्कुल।
तो आपने उस महाराजा ने जिसने बिल्कुल बिना कुछ बोले एक लफ्ज़, उसको जब दिल्ली गए थे अपने महारानी के साथ, बोला महाराजा वापस नहीं जाओगे, आप छोड़ दो स्टेट, और चुपचाप बॉम्बे चले गए। वाइफ हिमाचल चली गई, बेटा करण सिंह, डॉक्टर करण सिंह साहब इधर आ गए, फैमिली टूट गई, टूट गई ना उनकी फैमिली।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन उन्होंने चूं नहीं की, कोई बुक नहीं लिखी, किसी से इंटरव्यू नहीं किया उन्होंने कि मेरे साथ इंसाफी। उस हेरिटेज में जब अब उस उस कहते हैं ना सेल्फ रिस्पेक्ट वाली कौम आप जब चलते हो तो आपको जो भी आज की डेट में लड़ाई लड़नी है, डिमांड करनी है, पहले आप उसको समझो, उसको एनालाइज करो एंड उसके बाद आप लड़ाई करो।
बिल्कुल।
महाराजा हरि सिंह के लिए जो लड़ाई की इतनी जस्टिफाइड थी कि कोई भी बंदा दुनिया में होता वो कहता यार, हालांकि मैं मेरा क्या कॉन्सेप्ट है अपना कि छुट्टियाँ होनी नहीं चाहिए, सात दिन में से छः दिन तो पूरे इंडिया को काम करना चाहिए।
ठीक ठीक।
हमारे मोदी साहब अठारह घंटे काम करते हैं, हम भी करना चाहिए। बट ये एक ऐसा पॉइंट बन गया था जहाँ पे एक अनफेयर सिस्टम एक तरफ था और एक डिनायल, जो एक जिनका हक था उसको डिनाई किया जा रहा था, और जम्मू का वैसे भी हर चीज़ डिनाई होती है, तो एक रीज़न बना के हम लड़े। तो मैं ये जनरेशन को ये भी कहना चाहता हूँ, नेक्स्ट जनरेशन को, कि अपनी लड़ाइयाँ समझदारी से चुनो, उनको बारे में सोचो, फिर लड़ो। जब लड़ो तो फिर पीछे मुड़ के ना देखो।
बिल्कुल।
लेकिन ये नहीं कि आप किसी के बहकावे में आ गए, आपने बातें कर ली, बाद में कहते हैं ना झाग बैठ गई दूध के ऊपर से, उसके बाद ना दुनिया सिस्टम आपको ना ऐसे लेना चाहता है कि आप कंपेयर कीजिए Kashmir और हमारे इधर सेम फंड्स आते हैं, Kashmir की डेवलपमेंट देखें, यहाँ की डेवलपमेंट देखिए।
बिल्कुल।
एक टाइम आता है साल के छः महीने में Kashmir में फंड यूटिलाइज हो जाते हैं, फिर जम्मू वाले फंड वहाँ डाइवर्ट होते हैं। क्या होते हैं? क्योंकि हमारे जो यहाँ पे ब्यूरोक्रेट्स बैठे हैं हमारे अपने सो कॉल्ड, उनमें कन्विक्शन की कमी है कि हमने अगर मानसर को डेवलप करना है, उसका एक बड़ा प्रोजेक्ट बनता है, बाईस
मशीनरी भी कम है सर, इतने नहीं। बिल्कुल।
बाईस चौबीस करोड़ का प्रोजेक्ट हो, और जब लॉन्च होता दो करोड़ का लॉन्च हो गया।
हाँ।
और हमारे जितेंद्र सिंह साहब आते हैं रिबन काटने के लिए, मिनिस्टर साहब को ये नहीं पता कि बीस करोड़ कहाँ खा गया, कौन खा गया, मतलब खाए नहीं, काटे क्यों? अगर मानसर को बाईस करोड़ चाहिए था तो आप दो करोड़ पे आप कंप्रोमाइज़ क्यों कर रहे हो भाई?
ठीक ठीक, बिल्कुल।
बाईस करोड़ चाहिए ना, फिर आज नहीं तो कल दो। तो ये चीज़ें हैं जो हमें समझनी चाहिए। जो यंग ब्लड को गर्म खून होता नहीं समझ आती, तो उसमें हम लोगों का रोल है कि हम लोग बैठे हैं, आओ हमसे बात करें।
बिल्कुल।
हमारे बुजुर्ग बैठे हैं पीछे, पिछली जनरेशन, उनसे हमें इंस्पिरेशन लेनी है, उनको रिस्पेक्ट देनी है, लेकिन थॉट प्रोसेस को आप इवॉल्व करो, बदलते टाइम के साथ बदलना पड़ता है, दुनिया में क्या हो रहा है उसके साथ चलना पड़ता है, विदाउट कंप्रोमाइजिंग ऑन वैल्यूज़। तो ये सब सबक history में हमारे जिन भी हमारे पूर्वजों ने नहीं कंप्रोमाइज़ किया। हमारे हरि सिंह में एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, महाराजा प्रताप सिंह को सस्पेंड कर दिया अंग्रेजों ने फॉर ऑलमोस्ट सिक्सटीन ईयर्स, वो पावर के बाहर थे।
लेकिन वो सबसे प्रोग्रेसिव राजा थे हमारी स्टेट के। कितने बच्चों को पता है, है ना?
पता ही नहीं सर।
महाराजा हरि सिंह को पूरी दुनिया ने ब्लैक पेंट में पेंट कर दिया, क्योंकि नेहरू साहब और पंडित अपना शेख अब्दुल्ला साहब जुड़ गए और नेहरू साहब अपने महाराजा हरि सिंह को काले रंग में पेंट कर दिया। अब पढ़ते तो देखो, वो जो उन्होंने 1925 में किया, 30 में किया, वो आज तक दुनिया के कई जगहों पे नहीं हो पाया, इंडिया में नहीं हो पाया। चाइल्ड मैरिज बैन की, विडो री मैरिज बोला, प्रोस्टिट्यूशन बंद कर दी, लेडी ट्रैफिकिंग बंद की, मंदिर खोल दिए सब हरिजनों के लिए, सबके लिए सब बराबर है। वही जो मैं कह रहा हूँ कि जो तो हमें इन चीज़ों को पता नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
हमारे कॉलेजेस और जो एस सी कॉलेज कह लो, ये रणबीर प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज कह लो, ये हेरिटेज, ये हेरिटेज बिल्डिंग्स हैं जहाँ से हमारी जनरेशन पढ़ के निकली हैं, वो भी तो बर्बाद ही हो रहे हैं।
बिल्कुल।
तो देखिए, ये आपको अपना किसी भी चीज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, लेकिन बी रीजनेबल, और आप रीजनेबल फाइट उठाओगे दुनिया सुनेगी और आपका सब कुछ बचेगा।
ठीक।
अगर आप अपने सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे बिजी हो और ऊपर वालों की सुनोगे नहीं, ऊपर वाले ऊपर वाले हमारे जो बुजुर्ग हैं उनकी सुनोगे नहीं, वो बताएंगे नहीं, वो थोड़ी देर बाद गिव अप कर देते हैं, तो फिर सोसाइटी डिसइंटीग्रेट हो जाती है। हम देख रहे हैं पंजाब में क्या हो रहा है, ड्रग्स हर दूसरे घर में ड्रग्स हैं, Kashmir में ड्रग्स हैं और जम्मू में भी ड्रग्स आ गई हैं।
बिल्कुल।
ये ड्रग्स क्यों आई हैं भाई? कोई मुझे ये कहे कि मैं अनएम्प्लॉयड हूँ तो इसलिए मैं ड्रग्स ले रहा हूँ, तो आप, आप ड्रग इकॉनमी के तो बहुत बड़े एम्प्लॉय हो, आप अनएम्प्लॉयड थोड़ी हो, आप तो एम्प्लॉयड हो उधर किसी माफिया के पैसे देने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
कहाँ रेडी लगाओ यार बाहर बैठ के, कि अब किसने रोका? काम करने में शर्म है? हमारे जम्मू का स्ट्रीट फूड इतना फेमस है, आप कुछ भी काम करो, आप गाइड बन जाओ, आप शुरू तो करो, बैठ के रोने का।
बिल्कुल सर।
हालांकि अनएम्प्लॉयमेंट जे एंड के में इस time one of the highest है, इस टाइम कम नहीं है, उसको हम टॉप कर रहे हैं।
बिल्कुल सर। नहीं, इंडिया में टॉप करने सर अभी। बिल्कुल।
लेकिन आप ये भी देखो, पॉवर्टी जे एंड के में मिनिमम है इंडिया में।
हाँ।
तो हमारे लकड़ी घर बार में ऐसा रिसोर्सेज हैं, खेत हैं तो आप खेतों में काम नहीं करना चाहते, है ना।
हाँ, ये भी बहुत बड़ा इशू है।
एम्प्लॉयमेंट की डेफिनेशन सिर्फ सरकारी नौकरी है, जिसमें आप दस की जगह ग्यारह बजे गए, पाँच की जगह तीन बजे आ गए, फिर बीच में नमाज पढ़ने चले गए, है ना, फिर पैसे भी खा लिए, वो एम्प्लॉयमेंट थोड़ी है।
बिल्कुल। सही सही। बिल्कुल।
अगर आपको प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट मिलती है और आप किसी प्राइवेट बैंक में काम कर रहे हो, किसी प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे हो जिसमें डिसिप्लिन है, नेचुरली प्राइवेट वाले तो आप मस्ती नहीं करना, एम्प्लॉयमेंट है यार, अपना एटीट्यूड चेंज करना पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
ये लंबा सरमन हो गया मेरा, बट I thought चलो आज बात है रही है तो
नहीं नहीं सर, आपने हमें बहुत ही सही गाइड किया। सबसे पहले कि हम यूनाइट कैसे हो सकते हैं, वो एक बहुत बड़ा इशू था, हमें पहले पता ही नहीं था कि हम यूनाइट कैसे हो सकते हैं।
बहुत ज़रूरी है।
हम अलग अलग चीज़ों में अपनी आइडेंटिटी खोज रहे हैं, लेकिन एक बहुत अच्छा पर्सपेक्टिव दिया आपने। फिर आपने हमें बताया कि हमारे इश्यूज़ क्या और उनको कैसे एड्रेस कर सकते हैं। तो सर ऐसे ही मैं अब जानना चाहूँगा कि जैसे अभी आपने बताया कि हम डोगरा एक वॉरियर कौम है, तो सर हमारे वॉरियर्स की कुछ ऐसी कहानी बताओ सर, जैसे कुछ वॉरियर्स तो हमारे लाइमलाइट में अब आ चुके हैं, लेकिन कुछ अनसंग हीरोज़ होंगे, कुछ ऐसी कहानियाँ होंगी जो हमें पता होनी चाहिए लेकिन नहीं पता है सर, आप उन पे क्या कहना चाहेंगे?
बहुत सारी हैं।
बहुत सारी हैं। और
एक छोटा सा ऐसा इंसिडेंट सर जिससे सब रिलेट कर पाए, ऐसा कुछ।
देखिए अभी जनरल जोरावर सिंह है, है ना, यहाँ बाहू प्लाजा में उनका एक मूर्ति लगी हुई है बाहर, उसको लोग घोड़े वाला चौक बोलते हैं।
ठीक। ठीक, हाँ, ये भी बहुत सैड स्टेट है।
जनरल जोरावर चौक आने से मैटर बोलते हैं घोड़े वाला चौक, घोड़े वाला चौक।
हाँ, बिल्कुल।
सो वहीं से आप स्टार्ट करो कि मैं तो ये कहता हूँ कि आप सिर्फ ये देखो कि जहाँ आप घूम रहे हो ना, कोई भी चीज़ आपको दिखती है कि जो वो दिखता है कि किसी अलग ज़माने को है, आप उसमें स्टडी करो। जम्मू में काफ़ी सारे लैंडमार्क्स हैं। स्टेशन से उतरते सबसे पहले मैंने आपको जनरल जोरावर सिंह की बात की। जम्मू में एंटर करते ही महाराजा गुलाब सिंह का स्टैचू लगा हुआ है, सांबे में महाराजा हरि सिंह का स्टैचू लगा हुआ है, प्रताप सिंह इधर पुल के ऊपर।
बिल्कुल। बिल्कुल,
आप सिर्फ आप स्टैचू देखो, मैं जनरेशन को बोलता हूँ उनके बारे में स्टडी करो, लेकिन स्टडी करोगे कहाँ से?
हाँ।
अब जनरल जोरावर सिंह के ऊपर जो किताबें लिखी गई, दो किताबें हमारे प्रोफेसर साहब थे सुखदेव चाड़क साहब, उन्होंने लिखी, और मिस्टर पानीकर उन्होंने लिखी। बाकी जो एक दत्ता साहब है पंजाब के, उन्होंने लिखी। ये तीन चार राइटर्स के अलावा जनरल जी डी बख्शी ने भी पीछे लिखी थी, एक सतपाल सूरी जी वैसे होगा सो उन्होंने लिखी। उसके अलावा जितनी किताबें उनके रेफरेंस, उन पर कोई एक्सक्लूसिव बुक है नहीं, लेकिन जब डोगरों के ऊपर बुक है, पंजाब के ऊपर बुक्स हैं महाराजा रणजीत सिंह, उसमें उनका रेफरेंस है, वो सारी अंग्रेजों ने लिखी।
अच्छा।
और उन्होंने लिखी खुंदक के साथ, लाइक मैंने बोला डोगरों को सबको खुंदक है डोगरों के साथ।
अच्छा।
तो अभी मैंने जनरल जोरावर सिंह के ऊपर बुक अभी फिनिश कर रहा हूँ। तो जनरल जोरावर सिंह के आपने बोला कि लेसन अचीवमेंट्स, जनरल जोरावर सिंह ने चौदह हज़ार फीट के ऊपर जाके उन्नीस अठारह सौ चौंतीस से लेके अठारह सौ इकतालीस में उनका देहांत हुआ था। सात साल लगातार पूरा लद्दाख काबू किया, पूरा बल्तिस्तान काबू किया और वेस्टर्न तिब्बत कैप्चर किया, और जहाँ उनकी बाद में मौत हुई लड़ते हुए।
ठीक, ठीक।
आज जो इंडिया और चाइना के बीच में सीमा विवाद है, उसमें जब इंडिया कहता है कि मेरा यहाँ तक इलाका है जहाँ चाइना बैठा, वो जो इलाके की लाइन है वो जनरल जोरावर सिंह के टाइम की है। फिर जब, जब, जब तिब्बत में उनकी शहीद हुए थे, उसके बाद तिब्बतियों, लद्दाखियों, चीनियों ने मिलकर लद्दाख पर अटैक किया, जहाँ पे डोगरास थे कि उठा के फेंको।
ठीक। ठीक।
तो यहाँ से महाराजा गुलाब सिंह ने अपना बेटा भी भेजा और फौज भेजी यहाँ से, उन्होंने वहाँ सबको पीटा।
ठीक।
हमारे तीन देशों की बल्तिस्तान, चाइना और तिब्बत की फौज को पीटा गया, और लद्दाखी भी उनके साथ थे।
ठीक।
पेंगोंग सो लेक के किनारे पे। फिर वहाँ पे चुशूल में ट्रीटी साइन हुई, उसमें लिखा गया आज से पहले जो हमारी ट्रेडिशनल बाउंड्रीज हैं लद्दाख और तिब्बत के बीच में, उनको हम सम्मान करेंगे। तो ट्रेडिशनल बाउंड्री को किसी ने लकीर नहीं मारी, लेकिन एक अंडरस्टूड था कि दरिया के इस तरफ, इंडस के उस तरफ तिब्बत है, इधर ये है, इस पहाड़ी के उधर तिब्बत है, इधर लद्दाख है। वही महाराजा रणवीर सिंह के टाइम पे यहाँ पे एक जॉनसन था, ब्रिटिशर, एम्प्लॉयमेंट में था, सर्वे ऑफ इंडिया का था, ब्रिटिशर था, यहाँ पे जे एंड के में वो काफ़ी देर रहा, उसने सर्वे किया, उसने वही ट्रेडिशनल बाउंड्री को मैप पे ड्रॉ किया, उसको बोलते हैं जॉनसन लाइन।
ठीक, ठीक।
पर आज जो इंडिया क्लेम करता है ना कि एक साइचिन हमारा है, वो जॉनसन लाइन पे आधारित है, और जॉनसन लाइन जनरल जोरावर सिंह की लड़ाई पे आधारित है।
ठीक।
तो अगर इसको निकाल दो आप तो हमारा तो क्लेम ही नहीं है, हम तो बस ले ही है अपने पास, ले के आगे सारा होता है।
ठीक। ठीक, ठीक।
फिर एक एग्जाम्पल होगी, जनरल बाज सिंह थे हमारे, अब वो जनरल जनरल बनने से पहले वो कर्नल भी रहे होंगे, सीओ थे यूनिट के, four Jack four Jammu and Kashmir rifles, वो यूनिट है जो जनरल जोरावर सिंह के टाइम पे तिब्बत में लड़ी थी, उसी यूनिट के सीओ थे।
ठीक। ठीक। ठीक।
जब वो जनरल बने तो ये यूनिट गिलगित गई, महाराजा ने गिलगित भेजी और गिलगित में अंग्रेजों के साथ मिलकर इन्होंने चित्र, चित्राल पे चढ़ाई। तो जनरल साहब ने कहा यार मेरी यूनिट लड़ने के लिए जा रही, मैं भी जाऊंगा, उनको जाने की जरूरत नहीं थी।
बिल्कुल।
उन्होंने उनका सीओ अलग था, सब वो गए, फिर वहाँ लड़ते लड़ते शहीद हुए, उनकी बॉडी वापस नहीं आई, वहीं पे उनका संस्कार हुआ।
ठीक।
फिर जनरल बाज सिंह है, ब्रिगेडियर जिंद्रा सिंह, कर्नल फारूक अब्दुल्ला साहब ने पार्लियामेंट में उठ के बोला कि जब हम पे हमला हुआ सैंतालीस का, महाराजा की फौज बड़ी वीक थी, शुक्र है उसने ये नहीं बोला कि भाग गई, पहले ये भी बोलते हैं कश्मीरी।
अच्छा।
उन्होंने बोला कि वीक थी तो हमने खुद ही लड़ाई करके हिंदू मुस्लिम कश्मीरी सबने मिलकर झंडा उठाया, डंडा उठाया, किसको डंडा मिला किसी को डोर, इससे बड़ा झूठ कोई नहीं है।
अच्छा।
बाईस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को मुजफ्फराबाद में पाकिस्तानी आए, हमारी अपनी फौज फोर जैकरिफ सेम बटालियन, उनके दो मुस्लिम कंपनीज थी जिसमें मुस्लिम सारे पुंछ के थे, उन्होंने दरवाजे खोल दिए, गेट खोल के वो वेलकम कर लिया।
ठीक।
तो हम, हमारे साथ एक बहुत बड़ा धोखा हुआ हमारे अपने में।
ठीक।
लेकिन उनके जो सीओ साहब थे कर्नल नारायण साहब, नारायण सिंह सम्याल, वो पूरा दिन उनको लड़ते रहे, उनकी पूरी तहस नहस हो गया था, लेकिन उनका जो हेडक्वार्टर था उनको वो कैप्चर नहीं कर पाए। ये पंद्रह बीस लोग थे, उन्होंने पूरा दिन उनको रोक के रखा। जब उधर लड़ाई चल रही थी, इधर पीछे मैसेज आया तो यहाँ से ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह जो कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, जिनका जाना नहीं बनता था लड़ाई में, आज लड़ाई लगेगी तो हमारे मनोज पांडे साहब थोड़े आएंगे लड़ने के लिए, लेकिन हालात ऐसे बन गए, बाकी साइड पे खड़े हो गए, तो महाराजा को उनसे बात करनी पड़ी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और बोला मैं जाऊँगा, महाराजा ने वर्दी पहनी हुई थी, बोला मैं जाता हूँ। तो उनको पता था मैं इनको कैसे बोलूँगा कि आप जाओ।
हाँ।
पर वो गए तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, चार दिन उन्होंने मुजफ्फराबाद से लेके बारामूला के बीच में जगह जगह पर रुक के उरी का पुल उड़ाया, रामपुर में, बुनियार में, इसमें यहाँ पे महोरा में पावर हाउस था, यहाँ पर लड़ाइयाँ लड़ी। छः हज़ार उधर, सौ इधर, क्योंकि इनके थे ही सौ लोग, वो मारे मारे गए, बीस पीछे से बीस और आए, फौज थी नहीं, सारी फौज अंग्रेजों ने प्लान करा के महाराजा हरि सिंह का जो चीफ ऑफ स्टाफ था ब्रिगेडियर जिंदा सिंह से पहले अंग्रेज था, उनको कश्मीर कैप्चर करना था, उन्होंने सारी फौज उनमें डिप्लॉय कर दी उनसे सॉरी मीरपुर बेल्ट में, और पीछे एक ही बटालियन बची पूरी वैली को संभालने के लिए, जिसमें से दो चार कंपनियाँ होती हैं, दो कंपनियाँ उनके साथ मिल गई।
ठीक।
और आप सोच सकते हो क्या हाल है। सताईस तारीख की सुबह सुबह, छब्बीस सताईस की रात को दो और ढाई बजे के बीच में ब्रिगेडियर जिंदा सिंह लास्ट में लास्ट राउंड शहीद हो गए।
ओके।
ठीक है, और ये शहीद हुए हैं बारामूला से कुछ दस किलोमीटर बाहर टुवर्ड्स मुजफ्फराबाद।
ठीक।
सताईस तारीख को सुबह साढ़े पाँच बजे पहली गाड़ी सो कॉल्ड रेडर, उनको रेडर नहीं बोलते, इन्वेडर को, उसमें पाकिस्तान आर्मी भी शामिल थी, वो बारामूला पहुँचे और फिर उन्होंने बारामूला में तहस नहस शुरू की सुबह साढ़े पाँच बजे सताईस तारीख। साढ़े नौ बजे इंडियन आर्मी का पहला जहाज लैंड कर गया श्रीनगर में।
ठीक।
और दो बजे जो वन सिख बटालियन के सीओ साहब जो थे वो बारामूला पहुँचे, आमने सामने हो गए। तो आप ये समझो कि ब्रिगेडियर जिंदा सिंह के मरने और इंडियन आर्मी को लैंड करने के बीच में छः या सात घंटे का गैप था।
और उसके बाद वो बारामूला उन्होंने जला दिया और फिर इंडियन आर्मी ने लड़ना शुरू किया, फिर उनको खदेड़ा। उसमें बारामूला की तबाही होती रही बिकॉज आगे लोग लड़ते रहे, पीछे रुकते रहे।
पीछे
लेकिन Kashmir का नैरेटिव ये कहता है कि महाराजा की फौज बाईस तारीख को अटैक हुआ, तेईस को ख़त्म हो गई और फिर कश्मीरियों ने लड़ाई की। एक भी इंस्टांस नहीं है, एक भी इंस्टांस नहीं है जहाँ पे एक कश्मीरी ने उठ के गोली चलाई हो। एक ठीक है, ऊपर से हमारी सरकार की नीति देखो, एक उनका शेख अब्दुल्ला का जो बड़ा क्लोज था मकबूल शेरवानी, उसका नाम आपने सुना होगा।
ठीक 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 ठीक। हम्म।
मकबूल शेरवानी ने जिन्ना जब जे एंड के में आया था, आई थिंक उन्नीस सौ चौतालीस में आया था शायद, इंडिपेंडेंस से तीन साल पहले, चार साल पहले आया था, उसने शेख अब्दुल्ला की बेइज्जती की थी।
हम्म।
बिकॉज शेख अब्दुल्ला की जो पहली पार्टी थी उसका नाम था मुस्लिम कॉन्फ्रेंस। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो थी वो मुस्लिम लीग के साथ जुड़ी हुई थी, बिकॉज जे एंड के अलग कंट्री थी, स्टेट भी थी, अलग कंट्री थी, तो यहाँ पे वो पॉलिटिक्स अलाउड नहीं थी, तो उन्होंने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस नाम रखा।
हम्म। ठीक ठीक।
लेकिन उनकी आइडियोलॉजी मुस्लिम लीग इंडिया के साथ जो कि पाकिस्तान मांग रहे थे।
ठीक।
शेख अब्दुल्ला ने जब देखा कि भाई पाकिस्तान में जाके मैंने जिन्ना बड़ा स्ट्रॉन्ग लीडर था और वो धार्मिक वार्मिक नहीं था, वो खुद शिया था, शिया भी इस्माइली था, सुन्नी भी था, वो कहानी एक फिर बात करेंगे।
ठीक। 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 ठीक।
तो शेख अब्दुल्ला ने बड़े फीलर भेजे कि हम आपको Kashmir को हम आपके हवाले करेंगे, तो मुझे Kashmir की हुकूमत मेरे नफाज, पाकिस्तान के अंदर मैं हुकूमत रहूँगा कश्मीरियों का गाजी बन के। उसने बोला भागो यहाँ से, पाकिस्तान बन रहा है सेकुलर बनेगा, बना इस्लाम पे है लेकिन हम सेकुलर बनाएंगे, वो जिन्ना ने जवाब। तो शेख को समझ आ गई वहाँ कुछ बनने वाला है नहीं। तो खैर उससे पहले ही शेख अब्दुल्ला ने क्या किया, एक सेकुलर लुक करने के लिए मुस्लिम कॉन्फ्रेंस बनाने के बाद नई पार्टी खड़ी की नेशनल कॉन्फ्रेंस।
ठीक।
मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का नाम बदला नेशनल कॉन्फ्रेंस।
ठीक ठीक।
फिर उसके बगावत हो गई और जो ज़्यादा खट्टर लोग थे वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस लेके लागू हो गए।
ठीक।
नेशनल कॉन्फ्रेंस में हिंदू सिख मुस्लिम सारे जुड़ गए, नेशनल कॉन्फ्रेंस सेकुलर है। तो उस नेशनल कॉन्फ्रेंस ने आके महाराजा के खिलाफ आंदोलन शुरू किया कि हमें डोगरा राज नहीं चाहिए। अब जब ये बाईस तारीख को हमला हुआ है तो जनरल गवर्नर साहब से आप कोई बात करना, वो ज़माना ईमेल और इंटरनेट का था नहीं, फ़ोन कॉल्स थे नहीं, तो श्रीनगर में तो पहले दो दिन पता नहीं चला हुआ क्या है।
हाँ।
ब्रिगेडियर जिंदा सिंह तो गए फौज लेके, बाकी पता नहीं था।
ठीक।
लेकिन जब र्यूमर्स आनी शुरू हुई और जब रिफ्यूजी आने शुरू हुए तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने एक गैंग खड़ा किया सेल्फ डिफेंस के लिए। उस गैंग ने कभी भी, उससे पहले इंडियन आर्मी आ गई, उनसे लड़ाई नहीं हो सकती। मकबूल शेरवानी ने क्या किया था, जब जिन्ना आया तो जिन्ना ने श्रीनगर में एक जलसे में उसको पता लगा कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और नेशनल कॉन्फ्रेंस लड़ना शुरू हो गया। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस कह रहे मैंने पाकिस्तान बनाना है, नेशनल कॉन्फ्रेंस कह रहे आज़ादी चाहिए, जो आज भी कीड़ा है।
ठीक।
तो उसने स्टेज के ऊपर शेख अब्दुल्ला को बोला तेरे जो बंदे गुंडे हैं, और उसने ऐसे बेइज्जती कर दी।
अच्छा। ठीक ठीक।
तो उसको बड़ा चुभा, लेकिन जिन्ना बड़ा टॉल लीडर था, शेख अब्दुल्ला कुछ कर नहीं सका।
ठीक।
तो इस लड़के ने मकबूल शेरवानी ने क्या किया, जिन्ना को फॉलो किया। जब वो बारामूला पहुंचे, बिकॉज वो वापस जा रहा था पाकिस्तान वाया बारामूला, तो उसने बारामूला में जिन्ना लेक्चर देने के खड़ा हुआ तो उसने एक जूतों का हार उसको डाल दिया।
ठीक।
जैसे जूतों का हार डाला तो सारे लोग मारने दौड़े उसको, तो कूद के जेल में कूद गया। दलेर था लड़का, मकबूल शेरवानी, और वो सेकुलर था, ये बात माननी चाहिए, सेकुलर था।
ठीक ठीक।
वो शेख अब्दुल्ला कहता था मैं सेकुलर हूँ, पर वो एक्चुअली सेकुलर था, वो अपने लीडर से ज़्यादा सेकुलर था। ये विश्वास था कि मेरा लीडर सच बोल रहा है, ये नहीं पता कि शेख अब्दुल्ला क्या चीज़ है।
ठीक ठीक।
तो उसने छलांग मार दी, उसको बहुत बच गया। जब वो लोग आए फोर्टी सेवन में तो वो उसके ढूंढते हुए कहाँ पे है, बिकॉज़ जिन्ना की बेइज्जती हुई थी, सबको पता था, जूते का हार डालना, जो बाद में पाकिस्तान का प्रेसिडेंट है, गवर्नर जनरल, तो उनको जब मकबूल शेरवानी मिला मोटरसाइकिल पे घूमता हुआ, उन्होंने उसको पकड़ के सूली चढ़ा दिया बारामूला में, कील मार मार के और फिर गोलियाँ मारी।
ठीक। ठीक।
और वो जब मर रहा था तो वो वो हिंदुस्तान जिंदाबाद बोलता रहा। उसने बोला आ, पाकिस्तान मुर्दाबाद बोला, हिंदुस्तान तब तो अलग स्टेट। अब वो मर गया तो इंडियन आर्मी जब पहुंची बारामूला में छः या सात नवंबर को, उसके मरने के आठ दस दिन के बाद, तो उसकी बॉडी वहाँ टंगी हुई थी उसकी, उसका किया। तो दिल्ली ने बोला कि इसको आप हीरो बनाओ, तो उसको क्रिएट किया गया कि ये मकबूल शेरवानी उनसे लड़ता हुआ शहीद हुआ, लड़ता हुआ शहीद हुआ, मोटरसाइकिल पे जा रहा था, बी एम डब्ल्यू मोटरसाइकिल थी, किसी को उधार ली हुई थी, और वो जा रहा था गाँव से गाँव, हिंदुओं को बोल रहा था रुको हम आपको बचाएंगे, सेकुलर था वो, लेकिन उसको अपने बंदों ने धोखा दे के मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने पकड़ा और उनके हवाले कर दिया, पीटा पूटा मार दिया।
ठीक।
अब मार दिया और उसकी बड़ी बुरी तरह से मारा, वो भी बात है। तो एक इंडियन स्टेट ने दिल्ली में और शेख अब्दुल्ला के साथ बैठ कर उसका एक हीरो क्रिएट किया। अब हीरो कैसे क्रिएट करोगे? लोगों को बोला गया, उसे टेक्स्ट बुक में Kashmir में डाला गया कि ये बंदा कबायलियों से अकेले लड़ा, छः हज़ार वो आ रहे हैं लूट मार करने वाले, अकेला लड़ रहा है और इसने वो Kashmir बचाया। आप बताओ ये हो सकता, अगर उसने लड़ा भी हो सपोज, तो क्या एक बंदा छः हज़ार लोगों को रोक सकता है?
बिल्कुल। नहीं।
वो छः हज़ार पागल हो रखे हैं जो कि W W W wealth women और उसके पीछे घूम रहे हैं, वो छोड़ेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जब आपने ऐसे history का खेलना शुरू किया तो Kashmir में जो बच्चे जो हैं वो history पढ़ी, आप बताइए वो इंडिया को इंडिया क्यों नहीं बोलते बोलेंगे? उन्होंने बोला देखो जी सैंतालीस में हम पे हमला हुआ, हमारी औरतों को उठा के ले गए, बारामूला लूट के सब हो गया और किसी ने कुछ किया नहीं, महाराजा की फौज भाग गई, इंडियन आर्मी बाद में आई तो हमें तो शेरवानी ने बचाया और शेरवानी ने बचाया और हमारे अपने लोग लड़े, तो हम इंडिया इंडिया को thank thank you क्यों बोले?
ठीक ठीक।
देखो ना, इससे नैरेटिव बनता है और ये नैरेटिव एक दिन में नहीं बनता, सालों साल।
ठीक।
टेक्स्ट बुक में आप तक मकबूल शेरवानी को पढ़ रहे हो तो वो शहीद हुआ, उसने Kashmir को बचाया।
ठीक ठीक ठीक।
आज पढ़े लिखे कश्मीरी आज भी मानते हैं कि मकबूल शेरवानी ने Kashmir को बचाया।
ठीक।
जब उनको ये बातें बताई जाए ना तो वो डाइजेस्ट नहीं होती।
ठीक ठीक
तो कहने का मतलब ये है कि ये जो history की जो डिस्टॉर्शन होती है ना, जब लोग ट्विस्ट करते हैं history को, तो जो बेवकूफ़ होते हैं वो हमेशा ऐसे करते हैं, जो समझदार होते हैं ना वो ऐसे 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 करते हैं, धीरे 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 फिर वो सच बन जाती है।
ठीक ठीक।
तो हमारे महाराजा साहब की इमेज, Kashmir को किसने बचाया? कश्मीरियों ने नैरेटिव बनाया कि jammu kashmir को गुलाब सिंह ने ऐसे खरीदा जैसे गधे और घोड़े खरीदे जाते हैं, we were sold like cattle, again बड़ी जोक।
ठीक।
तो प्रॉब्लम क्या है कि जब हमारे लोग सही लिटरेचर नहीं पढ़ते, सही इंटरप्रिटेशन नहीं करते, तो हम उनको काउंटर नहीं कर पाते।
बिल्कुल।
कश्मीरी पढ़े लिखे लोग हैं, है ना, हमसे ज़्यादा पढ़ने का कल्चर है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसलिए मैं ये सब लिख रहा हूँ और मैंने इन चीज़ों को चैलेंज करता हूँ अपनी। मेरे को तो फ़ोन भी आते हैं कि उड़ा देंगे, ये कर देंगे, <laughs> वो बैठा हुआ आप इसने किसको उड़ाना है। बट कहने की बात ये है कि अब मैं ये कर रहा हूँ इसलिए कर रहा हूँ कि ये किताब छोड़ के जाऊंगा, हम सबने चले जाना, शायद कोई पढ़ेगा, शायद कोई दस में से एक पढ़ेगा तो जागेगा।
बिल्कुल।
और मैंने ये निवेदना लोगों से कि वो दस में से एक जागे वाला शायद बहुत लेट हो जाए, अब भी पढ़ो, अपने history समझो। आपको लड़ने की ज़रूरत नहीं है लोगों के साथ। ये नहीं कि आप कश्मीरियों से लड़ना शुरू कर दो या पंजाबियों से लड़ना शुरू कर दो, नो, अंडरस्टैंड, उस कॉन्टेक्स्ट को समझो, कैसे पॉलिटिक्स बनी, कैसे शेप अप हुआ।
बिल्कुल।
जैसे आज देखिए, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जो मैंने कहा कि बात अ, समझने की ज़रूरत। हमारी स्टेट्स में भी डिमांड, यूटी में कह रहे जम्मू को अलग कर दो, है ना, डिमांड है। अब आप मोदी साहब की एंगल से देखो, मोदी साहब मतलब एक हायर लेवल से, एक ऐसा बंदा जो कि Kashmir की प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहता है, तो वो देखता है कि लद्दाखी शुरू से, हम कहते हैं ना हमें Kashmir ने रगड़ा है, यही है ना जम्मू में सबसे ज़्यादा रगड़ा है लद्दाख को, हमें किसी को हमें रगड़ा है, लेकिन जिस तरह लद्दाख को रगड़ा गया, because Jammu और Kashmir दो डिवीजन बनी, प्रोविंस तीन थे, jammu kashmir लद्दाख, सबसे बड़ा लद्दाख था, डिवीजन दो ही है एडमिनिस्ट्रेटिव, जम्मू एंड लद्दाख।
बिल्कुल। ठीक। ठीक। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो जम्मू का डिप्टी कमिश्नर है, फिर वहाँ का जम्मू का डायरेक्टर टूरिज्म है, Kashmir का डायरेक्टर टूरिज्म है, जम्मू का डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर है, वहाँ का डायरेक्टर, लद्दाख का कुछ नहीं था, और लद्दाख को डाल दिया Kashmir के नीचे।
ठीक, ठीक।
तो अगर Kashmir वाले अपना फंड खा के फिर हमारे फंड लेते हैं, तो आप इमेजिन करो कि उनके नीचे दबा होता लद्दाख, उनको क्या दिया होगा?
क्या है?
कोई कॉलेज नहीं, कोई यूनिवर्सिटी नहीं, कोई रोड्स नहीं, बिजली नहीं। आपको पता है 2014 में जब लद्दाख से निकला हूँ मैं, मैं निकला हूँ लद्दाख से 2011 में, लेह से, लेह जो कैपिटल सिटी है वहाँ पे चार घंटे रात को जनरेटर चलता था सिटी में बिजली के लिए।
बिल्कुल सही। ठीक, ठीक, ठीक।
तो आप इतनी माइनस थर्टी डिग्री में आप हीटर नहीं लगा सकते थे, because heater लगाओगे जनरेटर उड़ जाएगा। तो आपके लेह में कोई भी हीटर, कॉयल, बड़ा पावर स्विच बेचने पे आपको पकड़ा जाता, अरेस्ट किया जाता था, because generator, जब जनरेटर पे पावर आ रही है, हर घर में जब अगर हीटर लग गए वो तो उड़ जाएगा।
मैं समझ रहा हूँ, समझ हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, फंक्शनल नहीं होगा फिर, सही।
आप मान सकते हो 2011 में लाइट नहीं है देश के बड़े, इतने बड़े सेगमेंट जिसमें इंडस रिवर साथ में बह रहा है, पानी वहाँ से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो सकती है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो Kashmir, तो जब वो देखा उसने कहा गया ठीक है जी, लद्दाख को अलग कर दो, कहानी खत्म।
ठीक।
और वैसे भी अगर लद्दाखियों को अलग नहीं करते हो, ज़्यादा तंग करोगे तो चाइना बैठा हुआ है उनके ऊपर, साथ में बैठा ना उनको खाने के लिए, तो आप एक और Kashmir पैदा करना चाहते हो कि वहाँ भी लोग हथियार उठाएं, क्योंकि एक लिमिट होती है ना।
ठीक। बिल्कुल।
देखो देशभक्ति सब ठीक है, एक प्रैक्टिकल होना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
आप किसी कम्युनिटी को दबा के रखो, दबा के रखो, उनके बच्चे यहाँ आके पढ़ते हैं, पढ़ते हैं ना जब मैं पढ़ता तो हमें लगता है अच्छा ये कोई उनको चींटी बोल रहा है, कोई उनको कुछ बोल रहा है, गोरखा बोल रहा है, एक बेवकूफ़ लोग।
बिल्कुल। बिल्कुल।
दिल्ली में भी ये प्रॉब्लम थी, नॉर्थ ईस्ट वालों को भी ऐसे ट्रीट करते थे।
बिल्कुल।
तो आप उनको यूनिवर्सिटी नहीं दे सकते, आप उनको मेडिकल कॉलेज नहीं दे सकते, अब क्यों बढ़ रहा है?
बिल्कुल।
तो लद्दाख अलग कर दिया। अब बचा jammu kashmir. अगर आप जम्मू और Kashmir को सेपरेट करते हो तो क्या होगा? Kashmir इतना बड़ा नहीं है कि इसको स्टेटहुड दिया जाए। Kashmir कितना है?
हाँ।
अठारह परसेंट है जे एंड के का, है ना?
ठीक, ठीक।
तो आप गुरेज और किशन गंगा वैली भी मिला लो तो पच्चीस परसेंट हो गया। और स्टेट में से सेवेंटी परसेंट तो लद्दाख था, वो तो निकल गया, बचा पीछे थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट का पंद्रह पच्चीस परसेंट है, तो ओवरऑल कितना हुआ आप देखो।
ठीक, ठीक। हम्म।
अब उस किसी चीज़ को आप यूटी बना सकते हो, नहीं भी बना सकते।
ठीक।
बनाओगे तो क्या होगा? बनाओगे तो दुनिया में ये बात जाती है कि सेंटर ने पकड़ के रखा है Kashmir को। आज भी लोग कहते हैं, पाकिस्तान चैनल देखिए आप, उनके पास क्या पॉइंट है, थ्री सेवेंटी टूटने के बाद जे एंड के में इलेक्शन नहीं हुए। वो ये नहीं कहते कि पंचायती इलेक्शन हुए, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के इलेक्शन हुए, म्यूनसिपैलिटी अर्बन, वो नहीं बोलेंगे, असेंबली के इलेक्शन नहीं हुए। दुनिया को क्या मैसेज आता है कि भाई डेमोक्रेसी खत्म होगी।
बिल्कुल। कि दबा के रख बिल्कुल।
जब राइट टू वोट आपका एक फंडामेंटल राइट है, वही नहीं हो रहा ना।
बिल्कुल। हाँ।
हालांकि हो रहा है, आप इलेक्शन म्यूनसिपैलिटी में, पंचायत में इलेक्शन में दे रहे हो, लेकिन वो कारपेट नीचे दबा के जो नैरेटिव बनाते हैं ना, वो यही बनाते हैं। हमारे अपने श्रीनगर वाली पार्टी है, वही खुद ही कहती हैं डेमोक्रेसी खत्म होगी।
हाँ।
सो आप Kashmir को अलग नहीं कर सकते, यूटी बना नहीं सकते। जम्मू को Kashmir को इकट्ठा रखना एक कंपल्शन है, क्योंकि एरिया वाइज एक बात।
हम्म।
आप इसको चाहे यूटी बना के रखो चाहे स्टेट बना के, दो ऑप्शन है। स्टेट बनाने से क्या होगा, सपोज आज जो हमारी सड़ी हुई लीडरशिप है ना, I am sorry to से, सड़ी Kashmir की जो लीडरशिप है वो तो है, हमारे जम्मू की बिल्कुल बर्बाद लीडरशिप है। जब शुरू से कश्मीरियों के आगे हाथ जोड़े, जब तक ये लीडरशिप ख़त्म नहीं होती ना, फेड ना होती, जम्मू बदल नहीं सकता।
हाँ सर, ये बात तो सही। ठीक।
तो अगर मैं मोदी साहब हूँ ना, मैं दस साल इधर इसको इसी स्टेटस में रखूँगा, चाहे यूटी विद इलेक्शन करा दूंगा, लेकिन मैं इन पॉलिटिशियन के हवाले ना करूँगा।
ठीक ठीक। ठीक ठीक।
मैं चाहूँगा कि नई जनरेशन के पॉलिटिशियन उठें, जो उठ रहे हैं, जो पंचायत में सेलेक्ट हो रहे हैं, जो डीडीसी में यंग बच्चे बाहर आ रहे हैं, उनको दस बारह साल लगेंगे ऊपर आने के लिए। एक नई सोच वाले जब जनरेशन आएगी तब जम्मू सुधरेगा।
ठीक।
मैं आपको एग्जांपल देता हूँ मुबारक मंडी की। कल एक इंटरव्यू देख रहा था मैं कि हमारी अपनी सरकार हो, हमारे डोगरे हो, जब वो सोसाइटी बनी दो हज़ार चार पाँच में, आज अठारह साल हो गई उसमें सारे डोगरा थे एग्जीक्यूटिव मेंबर, हमारे मिनिस्टर डोगरे, अब मैं नाम लेना नहीं चाहता, उस डिपार्टमेंट का मिनिस्टर भी डोगरा था।
बिल्कुल। ठीक।
क्या किया किया कुछ मुबारक मंडी में? तो ऐसे नहीं होता। आपको वो लोग, वो सोच वाले लोग जो करप्ट हैं, जो कि अपनी जेबें भरना चाहते हैं, उनको साफ करना पड़ता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
या तो फिर ये हो कि हम लोग बच्चे जो हैं, आप लोग तलवारें उठाओ और हमें पीटो चौकों में खड़े करके। दूसरा तरीका ये कि इसको फेड होने दो, फेड होने दो, इस इस पॉपुलेशन को फेड होने दो, मरने दो, टू बी क्रूडली कि भुगतेंगे ये, एक नया लीडरशिप उठेगा तो जम्मू का विकास होगा। उस एंगल से जब मैं देखता हूँ तो मैं मैं सेटिस्फाइड हूँ कि जम्मू में, मैं तो कहता हूँ इलेक्शन नहीं होने चाहिए। Kashmir के साथ रहना हमारी दुर्भाग्य वाली बात है, लेकिन कंपल्शन है। आप नेशनल इंटरेस्ट की तरफ से देखोगे Kashmir को आप अलग नहीं कर सकते, आप दुनिया को मौका नहीं दे सकते बोलने के लिए कि Kashmir में एक यूटी है जो दिल्ली से सरकार चलाती है। आप Kashmir में कश्मीरी लीडरशिप के हवाले करोगे स्टेट बना के, तो वही करेंगे जो उन्होंने उन्नीस सौ पचासी में किया था, दोबारा दोबारा ये दोबारा स्टार्ट हो जाएगा, सेम मिलिटेंसीज। फारूक अब्दुल्ला खुद जाके पी ओ जे के में लेक्चर देता था मिलिटेंटों के जे के एल के कैंप में। महबूबा मुफ्ती ने क्या किया, मैं टेररिस्ट के सबको पता है। तो ये सब क्या वो करना चाहते हो? नहीं कर सकते। यूटी बना के रख सकते हो? नहीं रख सकते। तो क्या पता जम्मू और Kashmir फिलहाल इकट्ठा है, इकट्ठा ही रहेगा। हाँ, कल को हमारे पास गिलगित बल्तिस्तान आ गया, मुझे ना एक्चुअली पीओजेके में कोई इंटरेस्ट नहीं है, जो पुंछ मेरा, जो मेरा गांव है पीओजेके में बाग, इधर कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि यहाँ की पॉपुलेशन जो है वो कट्टर, एक तो फाइटर्स हैं, मुस्लिम्स तो हैं ही हैं, फाइटर्स हैं, एंड वो जिहादी माइंडसेट है।
ठीक।
हम लोग, मैं पुंछी हूँ ना, हम लोग हम लोगों को वो बोला उल्टे दिमागे बोलते हैं कि ये तो मरेंगे ज़्यादा दूसरों को मारेंगे, हम लोग अच्छे नहीं हैं ज़्यादा, थोड़ी क्वांटिटी में ठीक है, तो उनको तो रहने दो उधर ही, हमें कोई इंटरेस्ट नहीं।
ठीक। ठीक, ठीक, ठीक। है। ठीक। ठीक।
मुजफ्फराबाद के सामने जो है उनको भी रहने दो जहाँ बैठे हैं।
ठीक।
गिलगित बल्तिस्तान जो हमें लद्दाख से जुड़ता है वो अगर हमें मिल जाता है तो हमारा एक हाईवे लिंक बनेगा सेंट्रल एशिया विदाउट पाकिस्तान, इधर चाइना साइड पे रह गया।
बिल्कुल।
अगर ऐसा डेवलपमेंट होती है तो फिर एक केस बनता है कि आप उस पार्ट को Kashmir के साथ जोड़ो और एक स्टेट वो बना दो, जम्मू स्टेट अलग कर दो।
ठीक।
देखिए हम अच्छा लगता है, किसको नहीं अच्छा लगता मैं अपनी बिल्डिंग अच्छी बनाऊँ, लेकिन जब आप किसी मोहल्ले की बात करते हो, अगर आपके पास आपने झुग्गी झुपड़ी और आग लगी गुंडा कर दी बीच में, आप पूरे फाइव स्टार होटल बना के क्या फ़ायदा है उधर रहने का।
बिल्कुल।
ये एक एक एग्जाम्पल दी है मैंने आपको ना समझी की।
ठीक।
दिल तो मेरा भी करता है कि हमारी अपनी स्टेट हो, हमारी अपनी एडमिनिस्ट्रेशन हो, बट जब अपने लीडर्स को देखता हूँ जो बीत गए, जिन्होंने जम्मू के साथ जो किया हमारे डोगरा लीडर्स ने, तो मैं कहता नहीं यार रहने दे, हम ऐसे अच्छे हैं, दस बारह साल रहने दो, आप जैसे बच्चे उठेंगे कल को साफ माइंड से आएंगे, फ्रेश सोच के आए, फिर जम्मू बनेगा।
ठीक।
तब तक जो डेवलपमेंट हो रही है करने दो, कॉलेज बनने दो, एम्स बनने दो, सड़कें बनने दो, इंफ्रास्ट्रक्चर जो नहीं था बनने दो, होने दो।
डेवलप होता रहेगा।
डेवलपमेंट हो रही है, ये तो आपको मानना पड़ेगा कि पहले पहले जैसा नहीं है, होने दो, एक बैकग्राउंड बन जाए, एक अच्छा सा बेड बन जाए, फाउंडेशन बन जाए, उसके ऊपर एक अच्छी लीडरशिप उठे।
नहीं, नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
क्योंकि एक और बात है, जब आपने सब बना लिया ना तो फिर ठेकों में पैसे आने बंद हो जाते हैं।
हाँ।
आज यही ठेके four laning Jammu to Srinagar, four laning Jammu to Poonch अगर गवर्नमेंट के नीचे दिए जाते तो पंद्रह परसेंट तो पॉलिटिशियन खाते, पंद्रह परसेंट ब्यूरोक्रेट खाते, तो वो जो पचासी पैसे राजीव गांधी वाली स्टेटमेंट थी, एक रुपया बेचता पचासी, तो वही होता।
बिल्कुल।
ये अच्छी बात है, उन्हें तो डेवलपमेंट अभी भी करप्शन हो रही होगी, I am sure. खाने वाले हम इंडियन हैं, हम कहीं भी खा लेते हैं, लेकिन जहाँ पे पचासी पैसे खा रहे थे शायद वहाँ पे दस पंद्रह पैसे खा रहे हैं, तो पचासी पैसे लग रहे हैं ना ग्राउंड पे, लगने दो, तैयारी होने दो, तैयार हो जाएंगे फिर लीडरशिप चेंज करो।
ठीक, ठीक। ठीक। ठीक।
जाने दो उन सबको, ये जो गंद मचा रखा है, कभी डुग्गर के नाम पे ब्लैकमेल, कभी कुछ ब्लैकमेल, श्रीनगर में जाके हाँ जनाब बोलो जनाब, है ना।
ठीक। ठीक, ठीक, ठीक।
I am sorry, मैं मैं ब्लंट हूँ,
नहीं, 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 आप बिल्कुल सही बोल रहे हो सर। आइडेंटिटी क्राइसिस तो हमारे में चलता ही रहा है, यही एक बहुत बड़ा मुद्दा है जिसकी वजह से हम यूनाइट भी नहीं हो पा रहे।
बिल्कुल नहीं हो पा रहा, ब्लंट होना पड़ता है।
बिल्कुल।
लाइक I told you, हम डोगरे हैं, थोड़ी देर प्यार से बात कर दो, ये किस बोलना पड़ेगा यार, ये समझना पड़ेगा, नहीं तो आके हवा में बातें करते रहो, आप लोगों को गुमराह करते रहो, कोई फ़ायदा नहीं।
ठीक। ठीक। तो सर बहुत ही अच्छा लगा हमें आपके विचार जान के, और आपके विचारों से आपके व्यक्तित्व के बारे में हमें पता चलता है कि आप कितने बोल्डली डोगरा कॉज को लेके सीरियस हैं। ऐसे ही हम चाहते हैं कि सोसाइटी में और भी दिग्गज आएँ हमारे सामने जो हमारा मार्गदर्शन करें, ताकि हमें पता हो कि हमें कौन सी बैटल्स लड़नी है, जैसे आपने स्टार्टिंग में कहा था। तो सर और कुछ है जो लास्ट में आप हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे, फाइनल कंक्लूडिंग स्टेटमेंट कोई?
मैं आपकी जनरेशन को अपील करना चाहता हूँ, हमारी पीछे वाली जनरेशन हमारी हेरिटेज है, उनको हम रिस्पेक्ट देते हैं।
ठीक।
मेरी अपनी वाली जनरेशन है, उसमें मेरे कुछ मेरे साथ के के साथ मैं एग्री करता हूँ, कुछ मेरे से डिसएग्री करेंगे, वो नेचुरल है।
ठीक।
पर मैं आप लोगों को अपील करना चाहता हूँ कि हम जैसे लोग आपके लिए चौबीस घंटे अवेलेबल हैं। मैं एक्चुअली बहुत बिजी रहता हूँ, मैं यहाँ होता भी बड़ा कम हूँ, लेकिन अगर आप मुझे रात को एक बजे फ़ोन करोगे और बोलोगे सर आप कल बात करनी है, तो मैं आपको गाइडेंस के लिए चौबीस, मैं लीडर नहीं बनना चाहता।
जी। बिल्कुल।
इस एज में मेरा काम ही नहीं है कि मैं कल को हाँ लीडर बनो और झंडा लेके आगे चलूँ, कल को इलेक्शन लड़के फिर मैं वही पॉलिटिशियन बन जाऊँ, मैं आऊँ ना, मैं नहीं। मेरे से अगर आपको कुछ चाहिए जिसमें आप मेरे जो फोटे है मैं लिख सकता हूँ, जो मेरी छोटी समझ है मैं आपको एनालाइज करके दे सकता हूँ। मैं ये नहीं कहता कि अब मैंने जैसा भी बोला जम्मू की स्टेट नहीं बननी चाहिए, आपको लॉजिक दिया, ये जरूरी आप मानोगे?
बिल्कुल। बिल्कुल।
क्यों मानोगे भाई आप?
बिल्कुल।
ये मेरा लॉजिक, आप अपना लॉजिक लगाइए, जो लॉजिक बेटर लगता है वो करो।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो एक लॉजिकल पर्सपेक्टिव जो मेरी छोटी सी बुद्धि, अब क्या होता है पचास पचपन साल में ना वैसे बंदा अब सट्टे मारना शुरू करता है, कुछ है ना कॉन्फिडेंस आया था जैसे मेरे को आया हुआ।
ठीक ठीक।
ये जो सर्विस मेरी आपके पास चौबीस घंटे अवेलेबल है, मेरे जैसे बहुत सारे लोग हैं जिनके आप कॉन्टैक्ट में रहिए, हमसे आप गाइडेंस लीजिए, इंस्पायर होने की ज़रूरत नहीं, फिर अपना दिमाग लगाइए और फिर जम्मू को उठाइए।
ठीक। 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 ठीक।
जम्मू उठेगा, हम गली मोहल्लों से उठाएंगे, और पूरे जम्मू को उठा के नहीं ऐसे उठा सकते, नीचे से उठाएंगे।
ठीक। ठीक।
घर के बाहर कूड़ा फेंकना बंद करेंगे ना तो वहाँ से शुरुआत होती है, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
पक्की टक्की का नाम पक्की टक्की क्यों है? जब तक जम्मू के डोगरों को नहीं पता कि पूरी जम्मू की जितनी टक्कियाँ जाके नीचे तवी में जाती थी यही पक्की थी, बिकॉज महाराजाओं का पानी वहाँ से आता था।
ठीक। ठीक ठीक ठीक।
तो बरसात में कीचड़ ना हो जाए और पानी ना रुक जाए।
ठीक।
तो सी ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, मैं तो क्या कह रहा हूँ, किताबें मत पढ़ो यार। आप पक्की टक्की नाम सुनो, अजीब सा लगा पक्की टक्की, जुलाका मल्ला, जुलाका मल्ला से समझ आई जुलाकों का मल्ला।
हाँ। ठीक।
तो भाई उसके बारे में पूछो, अपने दादाजी को पूछो, अपने सीनियर्स को पूछो, पढ़ो, नहीं तो ट्विटर पे पूछो यार पक्की टक्की क्यों बोलते हैं, कोई ना कोई नमूना उठ के कुछ ना कुछ सच है तो बताएगा आपको, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल। ठीक। ठीक ठीक।
अभी जनरल जोरावर सिंह की बात करते हैं ना, वो तोंथली बाजार में मिले थे महाराजा गुलाब सिंह को, तब तोंथली ऐसा होती तो आज है, तब तोंथली खाली था।
ठीक। ठीक ठीक ठीक। ठीक ठीक। ठीक।
तो गुलाब सिंह वहाँ बैठे हुए थे पेड़ के नीचे, तो तीन लड़के वहाँ से घोड़े पे आए। वो घोड़े पे क्यों आए? वो मियाँ डिड्डू को ढूंढ रहे थे।
ठीक।
जनरल जोरावर सिंह फाइटर थे, उनका कुछ पंगा शंगा लंबी कहानी है। तो वो मियाँ डिड्डू से ज्वाइन करना चाहते हैं। मियाँ डिड्डू के पचास पचास बंदों का गैंग, बिकॉज वो तो एंटी नेशनल थे, सो कॉल्ड तगड़े रेबल थे, उनको किसी पे विश्वास ही नहीं था।
हम्म।
उन्होंने कहा भाई मैं नहीं रख सकता, लड़के अच्छे होंगे वो। ते बेचारे निराश होकर वापस आ रहे थे घोड़ों पे चढ़ के। स्मार्ट लड़के, लंबे चौड़े, अच्छे घोड़ों तो गुलाब सिंह जी जो भी राजा भी नहीं थे, वो पेड़ के नीचे लेटे हुए हैं अठारह सौ सत्रह में।
हम्म।
मैं इधर बोला मियाँ डिड्डो को ढूंढ रहे हैं, मिलने रहा। बोला क्यों? बोला मेरे साथ चलो। और उसके एक हफ्ते में रियासी में लड़ाई होगी, एक्शन हो गया, जिसमें जोरावर सिंह गुलाब सिंह के साथ मिलकर लड़े।
ठीक ठीक ठीक।
देखो वो तोंतली बाजार, अब आए तो बच्चों को ये नहीं पता तोंतली बाजार कहाँ है। हम हम गलियों में घूमे हैं ना, जो हमारे मंडी का लोग, मैं पहले बता रहा हूँ, उनके कोर्ट यार्ड में हमने क्रिकेट खेला यार, उसके लॉन को तबाह किया हमने क्रिकेट खेल खेल के।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ठीक ठीक ठीक।
तो हम तो वो जनरेशन है वो हम लकी थे कि हमारे पास ऐसा मौका था, सोशल मीडिया नहीं था, हम खेलते थे, गलियों में घूमते थे, गिल्ली डंडा, नाली में से बॉल उठानी, फिर घर वालों ने बोला गेट पे ना आके पहले अंदर आ, ब्राह्मण हो तुम, क्या तुम हो, जो भी है, आप नेक्स्ट जनरेशन हो, आप सोशल मीडिया पे हो, तो मैं ये नहीं कह सकता कि आप खराब हो और हम अच्छे थे।
बिल्कुल। हाँ।
हमारे जो कॉन्टेक्स्ट था, जो साधन थे, उसमें हमने अपना काम किया।
बिल्कुल।
आप अपने कॉन्टेक्स्ट अपने साधन पे काम कर रहे हो। ओनली थिंग इज फोकस थोड़ा ठीक करो।
ठीक।
आप रील देखना शुरू करोगे ना यूट्यूब पे तो देखते चले जाओगे, सौ रील देख लोगे, क्योंकि फोकस नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
आप यूट्यूब देखो, वो चीज़ देखो, जैसे आज हम बात कर रहे हैं, खोलो ना ऐसा लगा इंटरव्यू, सोने से पहले सुन लो यार।
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल सर।
तो मेरी ये अपील है कि हम आपके पास चौबीस ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल हैं for guidance, to give you our views.
ठीक।
अब आपके पास है, मर्जी है, आपने हमारे पास आना है। बाकी मैं वो आदमी नहीं हूँ कि जो लीडरशिप आगे आना चाहता, मैं वो मेरे बेंटा माइंड नहीं है। मैंने जो लीडरी करनी थी फौज में कर ली, जवानों के आगे चल के गोलियाँ खाई हैं, गोलियाँ चलाई हैं, सेना मेडल दिया है सरकार ने, सब कुछ हुआ है, वो फेज़ निकल गई।
ठीक। ठीक।
अभी आपने आप फ्यूचर हो जम्मू का, जे एंड के का और इंडिया का।
ठीक, ठीक। बिल्कुल।
उस फ्यूचर के लिए हम जो भी कर सकते हैं, हम आपकी सेवा के लिए हाजिर। ठीक।
तो दोस्तों बहुत ही अच्छा लगा आज हमें सर के साथ बैठ के, काफ़ी लंबी कन्वर्सेशन हो गई है और हमें आज बहुत कुछ जानने को मिला हमारे डोगरा कल्चर और इतिहास के बारे में। आई होप ये सब बातें आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेंगी लाइफ में। अगर आपके कोई भी विचार हैं जो आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं या कोई डाउट्स हैं जो आप सर से क्लैरिफाई करना चाहते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही और दिग्गजों से मिलने के लिए। तब तक मैं आपको मिलूंगा एक नई वीडियो में। दोस्तों धन्यवाद।